हेलो दोस्तों दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि SSC GD के मेडिकल से रिलेटेड आपके जो भी क्वेश्चन होंगे उनका जवाब मैं अगली वीडियो में आपको दे दूंगा। तो यहाँ पर मैंने लगभग 40 से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे लिए हैं और उनका आंसर मैं यहाँ पर आपको करने की कोशिश करूँगा। लेकिन काफ़ी सारे बंदे ऐसे हैं जो बस मज़े के लिए कमेंट कर देते हैं। कमेंट तो काफ़ी सारे हो गए थे, 200 से 300 कमेंट आए थे, लेकिन यार उनमें से मैंने सेलेक्ट किए हैं कुछ कमेंट जिनके जवाब देना ज़रूरी है, और काफ़ी सारे कमेंट ऐसे हैं जो बस उन लोगों ने मज़े के लिए कमेंट कर दिया है और वो देखना चाह रहे हैं कि सामने से बंदा क्या रिप्लाई करेगा। तो चलिए आप लोग देख लीजिए, हो सकता है इसमें आपके कमेंट का भी रिप्लाई हो। तो चलिए पहला क्वेश्चन है कि मुझे पेशाब की नली में 4 एम एम की पथरी है, क्या उससे कोई प्रॉब्लम हो सकती है? तो देखिए मेडिकल में ऐसा कोई चेकअप नहीं होगा कि उन्हें पता चल पाए कि पेशाब की नली में पथरी है या नहीं है। वहाँ पे केवल यूरिन टेस्ट होता है और अगर आप यूरिन टेस्ट में पास हो जाओगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर पेशाब की नली में पथरी है तो आप क्या करना, मेडिकल टाइम पे थोड़ा पानी ज़्यादा पीना, जिससे कि आपका जो यूरिन है वो थोड़ा सही आए, ज़्यादा पीला ना आए, तो आप यूरिन टेस्ट में आराम से पास हो जाओगे और कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला कमेंट है कि इन्होंने हर्निया का ऑपरेशन कराया है तो SSC GD का मेडिकल में क्या अनफिट कर दिया जाएगा, और इनका फिजिकल 17 अगस्त को था और इन्होंने ऑपरेशन 22 अगस्त को कराया है। तो देखिए आप जानते हैं कि SSC GD के नोटिफिकेशन में काफ़ी सारे ऑपरेशन और उनकी टाइम लिमिट के बारे में बताया गया है। यानी कि आपने अगर शरीर के किसी पार्ट का ऑपरेशन कराया तो वहाँ पे ये बताया गया है कि मेडिकल की डेट से वो ऑपरेशन 6 महीने या 3 महीने पहले करा हुआ होना चाहिए। तो वो टाइम लिमिट उन्होंने इसलिए रखी हुई है जिससे जो ऑपरेशन का घाव है वो अच्छे से सूख जाए और शरीर का वो पार्ट अच्छे से काम करने लग जाए। तो आपने 22 अगस्त को अगर ऑपरेशन कराया है और मेडिकल टाइम तक आपका जो घाव है वो बिल्कुल सूख जाता है, कोई दिक्कत वहाँ पे नहीं रहती है, तो आप अगर ये भी बोल दोगे कि मैंने 6 महीने पहले ऑपरेशन कराया था तो वो कोई दिक्कत नहीं होगी। बस आपके ऑपरेशन का जो घाव है वो सही हो जाना चाहिए, सूख जाना चाहिए। आ, सर सिक्स बाई नाइन आई चल जाएगी क्या? देखिए भाई, एक आंख सिक्स बाई सिक्स ज़रूरी है, दूसरी सिक्स बाई नाइन है तो वो चल जाएगी, ठीक है। दोनों अगर सिक्स बाई नाइन है तो नहीं चलेंगी। आ, फुट पे एक्सीडेंट का निशान है तो देखिए इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि अगर कोई एक्सीडेंट का निशान है, जले का निशान है, उससे कोई भी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन वो जो निशान है वो बिल्कुल सूखा हुआ होना चाहिए, वो बिल्कुल घाव की तरह का नहीं होना चाहिए। आ, एक उंगली कट गई थी, ठीक है, तो देखिए भाई अगर पैर की उंगली थोड़ी बहुत कट जाएगी तो चल जाएगा, लेकिन अगर हाथ की उंगली सपोज़ आधी कट गई या पूरी कट गई तो यार आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर सिर्फ थोड़ा बहुत आगे से निशान है या चोट लग गई है तब तो कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन उंगली कट जाना बहुत बड़ी बात है, तो यार इसमें तो दिक्कत हो जाएगी।
नोकनी कैसे चेक करते हैं, ऐसा वीडियो बनाइए। तो देखिए नोकनी मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ सिंपल से। सबसे पहले आपको नॉर्मली खड़ा कर दिया जाएगा आपके पंजे और एड़ी को मिला के, ठीक है। तो ऐसे में फिर वो क्या करेंगे, या तो उनके पास एक स्केल होगी और उस स्केल को आपके जो है घुटनों के बीच से निकाल के देखेंगे, या फिर उनके पास टॉर्च होगी और उस टॉर्च को जलाएंगे। अगर घुटनों के बीच में से चांदना पार हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ऐसा हो सकता है कि आपको सिर्फ इतने पे ही छोड़ दें, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आपके जो आगे के पंजे हैं उनको लगभग 30 से 40 डिग्री वो खुलवाएंगे और फिर से नोकनी चेक करेंगे। तो लगभग 30 डिग्री पंजे खोलने पर फिर भी आपके जो घुटने हैं वो टच नहीं होने चाहिए, ठीक है। सर मैंने टैटू निकाल दिया है पर उसका निशान अभी बाकी है। तो देखिए उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, निशान तो सभी का रह जाता है और ये निशान तो आर्मी में भी चल जाता है, SSC GD में तो चल ही जाएगा। सर खुजली वाले दाद हैं, उनसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी मेडिकल में या उसके निशान से? देखिए इन निशान से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और अभी आप फ़िलहाल तो काफ़ी टाइम है, आप दवा कराते रहो। ईयर का ऑपरेशन हो गया है, मेडिकल में बाहर कर देंगे क्या? तो यार ये वाले कमेंट काफ़ी आ रहे हैं कि भाई ईयर का ऑपरेशन हो गया है। तो यार इसके बारे में मैं एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता क्योंकि ऐसा कोई केस तो भाई मैंने नहीं सुना अभी तक, ठीक है। जिन्होंने ईयर का ऑपरेशन करा लिया हो तो उनका फिट या अनफिट का मैंने नहीं सुना है, लेकिन जहाँ तक मैंने पता किया तो भाई सब यही कह रहे हैं कि अगर ऑपरेशन का जो घाव है वो सही हो गया होगा तो यार आपको पास कर दिया जाएगा, है ना। उनको पता तो चल जाएगा कि भाई ऑपरेशन हुआ है क्योंकि वो टॉर्च वॉर्च मार के पूरा अच्छे से चेक करते हैं। लेकिन अगर वहाँ पे आपका जो कान है उसको अच्छे से सुनाई दे रहा होगा, पर्दा बिल्कुल सही होगा, अब अगर आप सही है तो यार पास कर दिया जाएगा। इन्होंने कहा है कि भाई मेरा 11.6 हीमोग्लोबिन है, एनी टिप्स? तो भाई यार 12 से कम नहीं होना चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। और यार मैं आपको बताऊं 2015 की एक बंदे का 13 हीमोग्लोबिन था, ठीक है, तो उसको भी वो डांट रहे थे, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, अगर आपका हीमोग्लोबिन कम है तो आपसे दंड बैठक या पुशअप्स लगवा लेंगे और पूछेंगे कि भाई तुझे हाँफनी तो नहीं आ रही है, तो ऐसा भी करते हैं वो, ठीक है। तो आप क्या करो यार, थोड़ा बहुत दवा ले लो, दवा से नहीं होता तो आप चुकंदर या अनार का जूस वगैरह खूब पियो, आपका हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा, क्योंकि अभी तो टाइम है। सर मेरा वेट 47 है तो क्या प्रॉब्लम होगी? तो देखिए वैसे तो वेट भाई हाइट के हिसाब से होता है, लेकिन फिर भी यार कम से कम 50 तो कर ही लो, 50 से कम तो सही नहीं है, ठीक है। वैसे आपने हाइट नहीं बताई है। आगे है कि 180 सेंटीमीटर हाइट के लिए वेट 65 सही है, तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं होगी। सर टैटू जला हो तो चलेगा? तो बिल्कुल चल जाएगा भाई, जो जले का निशान है वो पूरी तरीके से सूखा होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि वहाँ घाव घाव तो बनेगा लेकिन वो सूखा हुआ घाव होना चाहिए, यानी फिर वहाँ से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी तरह की। मेरे फ्लैट फुट में गिल्टी हो गई है तो कुछ बताओ यार। गिल्टी का तो इलाज है भाई, इलाज करा लो मेडिकल से पहले। हो सकता है गिल्टी ज़्यादा हो जाए तो हो सकता है आपका पूरा जो जो फुट है वो पूरा फ्लैट हो जाए, तो ऐसे में तो रीमेडिकल मिल जाएगा, तो आप गिल्टी का इलाज करा लो यार।
आगे है कि भाई मेरे एंकल के जॉइंट वाली एक हड्डी में छः साल पहले चोट लग गई थी और वो थोड़ी सी सूज गई है, बट पेन नहीं होता है। तो देखिए थोड़ी बहुत सूजन से कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आराम से पास हो जाओगे। ये कह रहे हैं कि सर मेरे दांत तैंतीस हैं और एक हिल रहा है, तो यार यहाँ तो अट्ठाईस वाले पास हो रहे हैं, ठीक है। वो पहली बात तो वो गिनेंगे नहीं दांत, दांत कितने हैं, वो गैप देखते हैं कि दांतों के बीच में कोई उखड़ा हुआ, ख़राब कैविटी वाला या टूटा हुआ, इस तरह की चीज़ें वो चेक करते हैं, वो गिनते नहीं हैं दांतों को, ठीक है। तो आपके तैंतीस हों चाहे बत्तीस हों चाहे अट्ठाईस हों, उससे तो कोई मैटर नहीं है, और आपका तो केवल एक हिल रहा है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। सर सिर्फ अभी तक अट्ठाईस दांत आए हैं, तो भाई देखो अट्ठाईस दांत आए हैं तो ये मैं बता चुका हूँ कि दांत वहाँ पर काउंट नहीं होते हैं। दांतों के बीच में वो ये चेक करते हैं कि ख़राब दांत कितने हैं या उखड़े हुए दांत कितने हैं, टूटे हुए दांत कितने हैं। अट्ठाईस हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। सर हम पाइल्स का ऑपरेशन करवाए हैं, तो भाई देखो पाइल्स का ऑपरेशन अच्छा अगस्त में कराया है, तो इससे भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन उस टाइम पे आपको पाइल्स नहीं होनी चाहिए जिस टाइम पे मेडिकल हो रहा है, वो ये चेक करेंगे, ठीक है। और जो ऑपरेशन है उसका घाव नहीं होना चाहिए। आगे है एक्सरे में क्या चेक होता है, तो देखिए एक्सरे जो किया जाता है वो लंग्स का किया जाता है, फेफड़ों का, और टीबी की जांच के लिए वो किया जाता है। आपके पूरे बॉडी का एक्सरे नहीं किया जाएगा। मेरे हाथ में स्टैचेस मार्क हैं तो ये चलेगा क्या? बिल्कुल चल जाएगा भाई, कोई दिक्कत नहीं है। हैंड चेक होता है कि नहीं? बिल्कुल हैंड चेक होता है, मैं आपको बता देता हूँ पूरी चीज़। पहले आपके दोनों जो हाथ हैं उनको सीधा करके वो ये चेक करेंगे, आपके जो हाथ हैं आगे से हथेली मिल जाएंगी, ठीक है। उसके बाद वो देखेंगे आपकी कोहनी तो नहीं मिल रही है, ठीक है। अगर कोहनी नहीं मिल रही है तो बहुत अच्छी बात है, और कोहनी मिल रही होंगी तो फिर भाई वो आपको रीमेडिकल देंगे ही देंगे। उसके बाद वो एंगल सभी का चेक नहीं भी करते हैं और कर भी लेते हैं, एंगल भी चेक कर सकते हैं हाथों का, ठीक है। और उसके बाद आपके हाथों का पसीना चेक करेंगे कि आपके हाथों पर ज़्यादा पसीना तो नहीं आता है, क्योंकि ऐसे में बंदूक पकड़ने में दिक्कत होगी। उसके बाद हाथों का पसीना और आपके हाथ कांपने नहीं चाहिए, ठीक है। सर मेरे दांतों के बीच थोड़ा थोड़ा गैप है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। माइंड का ऑपरेशन चलेगा या नहीं चलेगा? भाई जहाँ तक मैं अपनी बताऊँ तो मेरे अकॉर्डिंग तो यार जहाँ तक मैंने पता किया है तो नहीं चलेगा। ईयर के पर्दे में होल के बारे में ज़रूर बताना। तो भाई देखो अगर मेडिकल के टाइम पे आपके कान के पर्दे में होल मिला तो आपको रीमेडिकल दिया जाएगा। भैया जी कब तक मेडिकल होगा? तो देखो भाई नवंबर में मेडिकल हो सकता है, कंफर्म तो नहीं है लेकिन नवंबर में मेडिकल हो जाएगा। भाई मेरा वेट कम है, प्लीज़ बताओ कुछ। तो यार वेट ओवर वेट में ज़्यादा वो रीमेडिकल दे देते हैं, लेकिन अंडर वेट में ज़्यादा रीमेडिकल नहीं देते हैं, ठीक है। अगर जितना आपका मिनिमम वेट होना चाहिए उससे एक या दो किलो तीन किलो और भी कम है तब भी आपको रीमेडिकल से बच जाओगी, इतनी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बहुत ज़्यादा कम है फिर तो रीमेडिकल दे देंगे। मेरे दो मोलर टीथ में कैप लगी हुई है और एक मोलर टीथ टूटा हुआ है, तो भाई इतनी कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, आराम से आप पास हो जाओगे।
मुझे ये बताना कि हाथों के कांपने के बारे में चेक करते हैं तो कितनी देर हाथ सीधे करवाते हैं? भाई ज़्यादा देर हाथ सीधे नहीं करवाते हैं, बस वो आपके हाथों को सीधा करके सबसे पहले तो आपकी जो कोहनी है उनको मिला के देखते हैं, मिल तो नहीं रही हैं, बस मुश्किल से पंद्रह से बीस सेकेंड, ठीक है। और इतने में आपके यार देख लेना थोड़ा बहुत अगर हाथ कांपते हैं तो यार खाने की चीज़ों पे थोड़ा सा फोकस करो और व्यायाम वगैरह करो, इन चीज़ों से ही फ़ायदा मिलेगा। सर मेरा एक टीथ पीछे है अपनी जगह से, बाकी सब ओके हैं, कोई कैविटी या कोई क्रैक टीथ नहीं है। तो भाई कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। सर मेरा एक टीथ नहीं है और दो दांत में मसाला डाली है, एक टीथ नहीं है और दो में मसाला डाला है, क्या मैं नया दांत लगवा लूँ या नहीं लगवाऊँ? तो भाई चाहे लगवा लो या नहीं लगवाओ तब भी आप पास हो जाओगे, क्योंकि एक तो आपका टीथ नहीं है, दो में मसाला भरवाया हुआ है। तो मेन तो सबसे मेन चीज़ तो ये है कि आपका पास एक टीथ नहीं है, ठीक है, और मसाला वाला वो इतना ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, तो यार आराम से आप पास हो जाओगे। वेरिकोज वेंस कैसे चेक करते हैं? मेरी बस एक नस थोड़ी गोल है, बाकी सब ठीक हैं और नस दिखती हैं पैर की। यार वेरिकोज वेंस के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कल या परसों में, उसमें मैं सारी चीज़ें बता दूंगा। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपकी एक या दो नस दिख रही है तो उससे कोई मैटर नहीं करता। देखिए आपकी जो नस का जो रास्ता है वो बिल्कुल स्ट्रेट है, जैसा रास्ता होना चाहिए अगर बिल्कुल वैसा है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपने देखा होगा कि जिसको वेरिकोज वेंस की प्रॉब्लम होती है तो अगर जब वो अपनी टांगों को जैसे ऊपर नीचे खोलता है तो वो सिकुड़ जाती है, यानी जैसे सांप लहरें लेता है ना, बिल्कुल ऐसे वो सिकुड़ जाती है। तो उसका जो रास्ता होता है ना नस का, वो अपना रास्ता ही अलग हटा लेती है, तो उसमें प्रॉब्लम हो जाती है। या फिर जो नसें हैं तीन चार नस मिलके आपस में गुच्छा सा बना लेती हैं, तो उनको निकाला जाता है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं होती। हाथ की उंगली में कंपन होता है, तो यार हाथ की उंगली में जिस जिस उंगली से आप ट्रिगर दबाते हो यार उसमें तो बिल्कुल कंपन नहीं होनी चाहिए। वैसे अगर थोड़ी बहुत कंपन है तो चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिस उंगली से आप ट्रिगर दबाओगे उसमें कंपन नहीं होनी चाहिए। वैसे वो पंद्रह बीस सेकंड तक आपके हाथों को चेक करेंगे, इतने टाइम तक अगर आपकी कंपन नहीं होती है तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। इन्होंने कहा है कि सर मेरे पीछे के दोनों साइड के लास्ट दांत जिसको अकल चूहा बोलते हैं सर वो पूरा नहीं निकला, जिस कारण वो सड़ गया और दर्द करता था, तो उन्होंने इसको निकलवा दिया और आगे के दो दांत फिलिंग करवाया हुआ है। तो भाई आपने दो दांत तो आपके पीछे के निकलवा दिए हैं और दो में फिलिंग कराई हुई है, तो भाई नाइन्टी परसेंट तो यार आप पास हो जाओगे और दस परसेंट भाई डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करेगा। यार डॉक्टर भी बड़े अजीब होते हैं वहाँ पे, काफ़ी सेंटर पे अच्छे होते हैं, काफ़ी सेंटर पे थोड़े खड़ूस होते हैं, तो वैसे नाइन्टी परसेंट आप आराम से पास हो जाओगे। इन्होंने कहा है कि सर मेरे नोक सॉरी सर मेरे नी के पीछे एक नस फूलती है, वाइट कलर की दिखती है, बताओ सर। तो ये यार आपको डर लग रहा होगा वेरिकोज वेंस वाला, तो ये वेरिकोज वेंस नहीं है, कोई ज़्यादा डरने वाली बात नहीं है। बाकी मैं एक वीडियो बना के आपको अच्छे से बता दूंगा।
मेरे तीन टीथ नहीं है तो प्रॉब्लम होगी क्या? तो भाई तीन टीथ नहीं है तो भाई मैं यही कहूँगा कि आप नाइन्टी परसेंट तो पास हो जाओगे, बाकी भाई टेन परसेंट डॉक्टर के ऊपर है। और जिसके दो दांत नहीं है वो तो हंड्रेड परसेंट पास है। भाई कोई ऐसे बंदे का इंटरव्यू कराओ, तो भाई मैंने एक वीडियो बना के डाली थी जिसका दो हज़ार पंद्रह में मेडिकल हुआ था, बीएसएफ में है वो। तो यार उसने यार कंप्लीट डिटेल नहीं बताई थी क्योंकि वो दस या ग्यारह मिनट की वीडियो है केवल। तो मैं उनसे करूँगा रिक्वेस्ट कि वो दोबारा से लगभग पंद्रह से बीस मिनट की एक वीडियो बना के सारी चीज़ें फिर से बता दें। आ, मेरे ऑपरेशन हुआ था घाव का, फिट हो जाएगा क्या? तो यार बिल्कुल फिट हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। ऑपरेशन का जो निशान है, जो घाव है वो सूखा होना चाहिए। सर मेरे एक पैर की लास्ट की दो उंगली थोड़ी छोटी है, प्रॉब्लम होगी क्या? तो भाई पैर की उंगली थोड़ी छोटी है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ पर यार ये सारे कमेंट कंप्लीट हो गए हैं, तो ये सारे कमेंट थे। उम्मीद करता हूँ कि आपके कमेंट भी इसमें आ गए होंगे। और मुझे नहीं लगता कि यार अब आपके क्वेश्चन बचे होंगे, क्योंकि मेडिकल से रिलेटेड मैंने पहले ही प्लेलिस्ट बना दी है। तो आप चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाना, वहाँ पे SSC GD के मेडिकल की बहुत सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी, है ना। और बहुत ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात है नहीं यार, आप ज़्यादा टेंशन ना लो। आप बस अपने जो मेन मेन चेकअप हैं वो चेकअप करा लो, आँखों के और कान का। नोकनी नहीं होनी चाहिए, फ्लैट फुट नहीं होनी चाहिए, पाइल्स नहीं होनी चाहिए, हाइड्रोसिल नहीं होनी चाहिए, और बस यही सारी चीज़ें नहीं होंगी। बिल्कुल टेंशन फ्री रहो, आराम से पास हो जाओगे। चलिए, जय हिंद।